हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? सिंप्लीफाई Law में आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में हम स्टडी करने जा रहे हैं Void एग्रीमेंट। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जितने इंटरेस्ट के साथ आप सुनने की, सीखने की कोशिश करोगे, उतने ही अच्छे से आपको ये टॉपिक समझ आएगा। चलिए आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन Void एग्रीमेंट। देखिए, one of the essential element of a valid contract is that the agreement must not be declared void under any provision of law. ठीक है, किसी भी वैलिड Contract का या वैलिड एग्रीमेंट का इसेंशियल एलिमेंट ये होता है कि वो जो एग्रीमेंट है वो किसी भी प्रोविजन के अंदर, लॉ के किसी भी प्रोविजन के अंदर वॉइड ना डिक्लेयर कर दिया जाए। ठीक है, a void agreement is one that can not be enforced by law. Void agreement हम किसे कहते हैं? Void एग्रीमेंट वो होता है जो लॉ के द्वारा कहीं पर भी कभी भी एनफोर्स नहीं किया जा सकता। लॉ के द्वारा ऐसे एग्रीमेंट्स को मान्यता नहीं होती है। Agreements which are void under the provisions of law include, ठीक है, कौन से कौन से एग्रीमेंट्स वॉइड माने जा सकते हैं, तो वो कुछ इस तरह से हैं कि an agreement made by incompetent parties, for example a minor और a person with unsound mind. देखिए, जो Contract है उसके अंदर कंपिटेंट पार्टीज़ होनी बहुत ज़रूरी है। कौन से पार्टीज़ को हम कंपिटेंट कहेंगे? जो कि मेजर है, जो कि साउंड माइंड है और लॉ के द्वारा डिसक्वालीफाई नहीं किए गए हैं, ऐसे जो भी पार्टीज़ हैं, ऐसे उन्हें क्या कहेंगे हम, वो कंपिटेंट है, ठीक है, Contract करने के लिए। तो यहाँ पे ये ज़रूरी है कि अगर किसी एग्रीमेंट में जो पार्टीज़ हैं वो इनकम्पिटेंट हैं, माइनर हैं या फिर अनसाउंड माइंड के हैं, तो ऐसा एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, Void एग्रीमेंट माना जाएगा। An agreement made under a mutual mistake of fact, ये एक इंपॉर्टेंट है। और थर्ड है an agreement made without consideration with some exceptions, यानी कि किसी भी एग्रीमेंट में या फिर किसी भी Contract में एक तरह का कंसिडरेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कंसिडरेशन यानी कि एक चीज़ के बदले में हम दूसरी चीज़ लेते हैं, यानी कि अगर मुझे सामने वाले इंसान से अगर वॉच ख़रीदना है तो मैं उसे उसके बदले में पैसे दूंगी। तो यहाँ पे हम दोनों के बीच में ये जो Contract है उसमें एक तरह का कंसिडरेशन है, मुझे वॉच मिल रहा है, उस सामने वाले इंसान को पैसे मिल रहे हैं, तो यहाँ पे एक दूसरे का भी क्या है, किसी तरह का एक कंसिडरेशन है। तो एग्रीमेंट में कंसिडरेशन होना ज़रूरी है, अगर वो नहीं है तो वो Void एग्रीमेंट होगा। देखिए चौथा है एग्रीमेंट the consideration और object of which is unlawful, यानी किसी एग्रीमेंट का जो कंसिडरेशन है या किसी एग्रीमेंट का ऑब्जेक्ट ही अनलॉफुल या इलीगल है तो उस एग्रीमेंट को Void Agreement कहा जाएगा। यानी कि अगर हम Contract कर रहे हैं या एग्रीमेंट कर रहे हैं किसी को मारने के लिए, किसी का मर्डर करने के लिए, तो यहाँ पे ये Contract वैसे भी वॉइड है, लेकिन अगर उसके मर्डर करने के बदले में अगर मैं पैसे नहीं देती हूँ तो वो जाके कोर्ट में एनफोर्स नहीं कर सकता है, वो सूट फाइल नहीं कर सकता है कि इसने बोला था कि अगर मैं मर्डर करूँगा तो वो मुझे पैसे देगा, नहीं, क्योंकि आपका जो एग्रीमेंट है, आपका जो Contract है, वो शुरू से ही ab initio ही वॉइड है। ठीक है, तो ऐसे Agreements को हम Void Agreements कहेंगे। आगे देखते हैं, Besides the above, some agreements have been declared as void under the Indian Contract Act. यानी कि इंडियन Contract के एक्ट के अंदर इन अभी जो हमने जो डिस्कस किया Agreements, उनके जो रीजंस, उसके अलावा इन Agreements को भी वॉइड माना जाता है। देखिए, agreements in restraint of marriage, agreements in restraint of trade, agreements in restraint of legal proceedings, agreements involving uncertainty, wagering agreements, agreements to do impossible acts. तो ये सभी एग्रीमेंट जो हैं ये Void Agreements माने जाते हैं। इन्हें वन बाय वन डिस्कस करते हैं ताकि आपको थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाए। देखिए, सबसे पहला है agreements in restraint of marriage. Section 26 deal करता है इससे। देखिए, restraint in marriage means stopping a person from getting married. ठीक है, किसी भी इंसान को शादी करने से रिस्ट्रेन करना या स्टॉप करना या उसे अपने अकॉर्डिंग अपने पसंद के इंसान से आ, शादी करने से रोकना, ये क्या है? रिस्ट्रेंट इन मैरिज है। तो any agreement that has the object of stopping a person from getting married और limiting his or her right in selecting a marriage partner is void because it is against the public policy. यानी कि अगर आपने किसी के साथ ऐसा एग्रीमेंट किया है जिसके थ्रू या फिर जिसका सहारा लेते हुए आप उस इंसान को आ, उसके मन मुताबिक शादी करने से अगर उसे रोक रहे हो, ठीक है, तो ऐसे एग्रीमेंट को आप क्या कहोगे? Void Agreement कहोगे, क्योंकि ये पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है। एग्जाम्पल में देखिए, इस Case law में डिस्कस किया है लॉवी वर्सेस पियर्स। यहाँ पे ए ने क्या किया था, मिस बी को मैरी करूँगा इस बात का प्रॉमिस दिया था। ठीक है, तो यहाँ पे ए ने मिस बी को प्रॉमिस किया था कि 2000 पाउंड के बदले वो उससे शादी करेगा। तो यहाँ पे ए ने अपना प्रॉमिस पूरा नहीं किया है। ए ने क्या किया, किसी और के साथ शादी की। तो इसीलिए मिस बी क्या कर रही हैं, वो सू कर रही हैं। ठीक है, वो सूट फाइल कर रही हैं कि नहीं, उसने अपना प्रॉमिस तोड़ा है और बदले में मुझे मेरे मेरे 2000 पाउंड जो हैं वो वापस चाहिए। तो यहाँ पे कोर्ट ने ये हेल्ड किया है कि जो ये एग्रीमेंट है इन रिस्ट्रेंट ऑफ मैरिज है और ये वॉइड है। ठीक है, एग्रीमेंट भी वॉइड है और आप किसी इंसान को किसी और के साथ या उसके अकॉर्डिंग शादी करने से रोक नहीं सकते हैं।
तो ये है। ओके, अब दूसरा देखिए agreement in restraint of trade, section 27। Every agreement by which any person is restrained from exercising a lawful profession, trade or business of any kind is void. यानी कि अगर किसी एग्रीमेंट के थ्रू अगर आप किसी इंसान को रिस्ट्रेन कर रहे हैं, स्टॉप कर रहे हैं एक लॉफुल प्रोफेशन, ट्रेड या बिजनेस एक्सरसाइज करने से, तो ऐसा एग्रीमेंट वॉइड माना जाएगा। देखिए इस केस में डिस्कस करेंगे हम Madhav Chandra versus Rajkumar Das. A and B ये दोनों एक सिमिलर तरह का ट्रेड या सिमिलर तरह का बिजनेस सेम लोकेलिटी में क्या कर रहे थे, एक्सरसाइज कर रहे थे। ए ने बी को प्रॉमिस किया था कि वो अपना जो बिजनेस है वो बंद कर देगा अगर उसके बदले में वो एक सर्टन अमाउंट उसे दे देगा। तो यहाँ पे ए ने अपना बिजनेस क्लोज कर दिया, लेकिन बदले में जो बी ने प्रॉमिस किया था उसे वो एक सर्टन अमाउंट देगा, वो उसने नहीं दिया, वो उसने अपना प्रॉमिस नहीं एक्सरसाइज किया, उसने रिफ्यूज़ कर दिया अमाउंट पे करने के लिए। तो यहाँ पे ए ने क्या किया है, सूट फाइल किया है रिकवरी ऑफ अमाउंट के लिए। तो कोर्ट ने हेल्ड किया कि ये एग्रीमेंट जो है ये वॉइड है under section 27 of the act हो गया। ओके, <clears throat> देखिए इस पॉइंट के, इस प्रोविजन के कुछ एक्सेप्शंस हैं। Restraining the freedom of a particular action, दूसरा है sale of goodwill, restrain on partners, fourth है ट्रेड कॉम्बिनेशंस और फिफ्थ है सर्विस कॉन्ट्रैक्ट। तो ये जो रिस्ट्रेंट ऑफ ट्रेड वाला हमने जो प्रोविजन सेक्शन 27 के अंदर डिस्कस किया उसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, इन्हें वन बाय वन डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले जैसे कि मैंने कहा restraining the freedom of a particular action over here, यानी कि अगर किसी एग्रीमेंट के थ्रू आप किसी इंसान का पर्टिकुलर, इंसान का जो फ्रीडम है एक पर्टिकुलर एक्शन करने का, उसे अगर आप रोक रहे हो, रिस्ट्रेन कर रहे हो, तो वो यहाँ पे वैलिड है। देखिए वैलिड है, हम यहाँ पे एक्सेप्शंस डिस्कस कर रहे हैं। अब तक हमने जो वॉइड देखा था ना रिस्ट्रेन ऑफ ट्रेड में, तो उसकी कुछ एक्सेप्शंस में है, यानी कि इन एक्सेप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम ऐसे कुछ ये चीज़ें करते हैं तो वो वैलिड होंगी। देखिए क्या है, फॉर एग्जाम्पल देखिए एक मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, किसी एक प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरर है और उसने सोल डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट किया है एक पर्टिकुलर रीजन के लिए, ठीक है। तो अभी ये जो मैन्युफैक्चरर है वो क्या करता है, इसे छोड़कर किसी और डिस्ट्रीब्यूटर को अपॉइंट करता है उसी पर्टिकुलर रीजन के लिए। तो यहाँ पे ये जो पहले अपॉइंट किया हुआ सोल डिस्ट्रीब्यूटर था वो क्या कर सकता है, रोक सकता है, रिस्ट्रेन कर सकता है मैन्युफैक्चरर को कि नहीं, यहाँ पे मेरा राइट इन्फ्रिंज हो रहा है, तूने पहले मुझे अपॉइंट किया था, ठीक है, फॉर दिस पर्टिकुलर रीजन, और अब तुम क्या कर रहे हो, पलट रहे हो और किसी और को अपॉइंट कर रहे हो। तो यहाँ पे रिस्ट्रेन क्या है, जायज़ है। ओके, अब sale of goodwill, sale of goodwill में क्या है, जो सेलर है अगर वो एग्री करता है कि एक जो मतलब फॉर एग्जांपल देखिए, A sells his Delhi shop to B and makes an agreement that he will not open another similar shop in Delhi for the next 2 years. यानी कि ए क्या कर रहा है यहाँ पे, अपना जो खुद का शॉप है जो का, जो दिल्ली में है वो बंद कर रहा है, ठीक है। एग्रीमेंट किया है उसने बी के साथ कि मैं अगले 2 साल तक ये जो बिज़नेस है मेरा या ये जो शॉप है वो, वो ओपन नहीं करूँगा। तो ये एक तरह का वैलिड एग्रीमेंट होगा, ठीक है। In keeping the you know in view the nature of the business the time limit seems reasonable to the court. लेकिन अगर ए ऐसा प्रॉमिस करता है कि कंपटीशन तेरे साथ, मतलब तेरे साथ जो मेरा कंपटीशन है उसके वजह से मैं कभी भी इस सिमिलर तरह का बिजनेस कहीं पे भी ओपन नहीं करूँगा, तो ये एग्रीमेंट क्या होगा, वॉइड होगा। हाँ, अगर तू कह रहा है कि एग्रीमेंट की वजह से एक 2 साल तक या 1 साल तक मैं नहीं ओपन करूँगा शॉप, तो ठीक है, रीजनेबल पीरियड है, उसे अपना धंधा बटाने दो, ठीक है। लेकिन अगर ये ऐसा प्रॉमिस कर रहा है कि मैं कभी भी एग्रीमेंट में ऐसा अगर उन्होंने टर्म्स मेंशन किए कि कभी भी सिमिलर तरह का बिजनेस कहीं पे भी ओपन नहीं करूँगा, तो ये कहीं ना कहीं वॉइड एग्रीमेंट है। तो यहाँ पे ऐसा कहा गया है कि कोई भी, फिर चाहे एक, एक ही लोकेलिटी या एक ही रीजन क्यों ना हो, कोई भी अपने मन मुताबिक क्या कर सकता है, सिमिलर तरह का बिजनेस ओपन कर सकता है। ओके, अब आगे देखिए रिस्ट्रेन ऑन पार्टनर्स। देखिए पार्टनर्स कंपीटिंग बिजनेस में देखिए according to section 11 clause 2 of the Indian Partnership Act, a partner of a firm may be restrained from carrying on a similar business so long as he remains a partner. यानी कि यहाँ पे कहा गया है कि अगर एक फर्म है उसमें दो तरह के दो पार्टनर्स हैं, ठीक है, तो एक पार्टनर क्या कर सकता है, दूसरे पार्टनर को रिस्ट्रेन कर सकता है फ्रॉम कंडक्टिंग और from carrying on a similar business जब तक वो उसके साथ पार्टनरशिप में है तब तक। तो यहाँ पे ये कहीं ना कहीं वैलिड है। ओके, ट्रेड कॉम्बिनेशन में देखिए agreement between the traders in the same line of business to regulate the business और to fix prices are valid agreement. यानी कि अगर दो ट्रेडर्स हैं वो एग्रीमेंट करते हैं सिमिलर लाइन का या सिमिलर तरह का उनका बिजनेस है, उस बिजनेस को रेगुलेट करने के लिए अगर वो एग्रीमेंट करते हैं कि हम एक ही प्राइस पे बेचेंगे, एक ही प्राइस पर जो भी अपना जो भी बिजनेस है वो चलाएंगे, तो ये कहीं ना कहीं एक वैलिड एग्रीमेंट है, ठीक है। इसकी वजह से किसी का नुकसान नहीं हो रहा है, दोनों भी सिमिलर प्राइस पे अपना बिजनेस रेगुलेट या रन कर रहे हैं। ओके, ये केस देखिए, case of Fraser and company versus Bombay Ice Corporation. The court held that agreement between ice manufacturing companies not to sell ice below a stated price and to divide the profits in a certain proportion was a lawful agreement. यानी कि इन देखिए एग्रीमेंट इन दोनों मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के बीच में अगर ऐसा होता है कि हम एक स्टेटेड या फिर एक पर्टिकुलर प्राइस पे या पर्टिकुलर प्राइस के नीचे ही अपना जो भी है आइस वो सेल करेंगे और जो भी प्रॉफिट्स होगा वो इक्वल प्रोपोर्शन में वगैरह जो भी है वो बांट के लेंगे, तो ऐसा एग्रीमेंट वॉइड, सॉरी लॉफुल है।
ओके, क्योंकि ये नाइदर रिस्ट्रेंट ऑफ ट्रेड है ना ही पब्लिक पॉलिसी को अपोज कर रहा है। लेकिन, लेकिन अगर ऐसा कोई एग्रीमेंट वो दोनों करते हैं कि इस एग्रीमेंट की वजह से किसी और या दूसरे जो भी बिजनेसमैन हैं या जो दू-, जो दूसरे जो ट्रेडर्स हैं उन्हें नुकसान हो सकता है, और ये सब ये क्यों कर रहे हैं, अपनी मोनोपोली बनाए रखने के लिए, अगर इस वजह से अगर वो ऐसा कोई एग्रीमेंट करते हैं तो ये क्या होगा, पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट होगा और वॉइड माना जाएगा। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं है, सब सेफ खेल रहे हैं, किसी का लॉस नहीं हो रहा है, ठीक है, अगर वो एक दूसरे को रिस्ट्रेंट कर रहे हैं कि एक पर्टिकुलर प्राइस के अंदर ही हम अपना माल बेचेंगे या आइस सेल करेंगे, तो यहाँ पे नुकसान वगैरह कुछ नहीं हो रहा है, सिमिलर तरह का प्रॉफिट हो रहा है दोनों को, तो ऐसा रिस्ट्रेन या ऐसा जो भी एग्रीमेंट है वो वैलिड होगा। ओके, अब देखिए service contract. Sometimes the service agreement of the employee prevents from accepting any other engagement during his employment, the restraint is valid. यानी कि अगर देखिए अब कंपनीज में भी ये होता है, ठीक है, कंपनीज में हम ये, अ, कॉन्ट्रैक्ट करके एंटर करते हैं कि जब तक हम इस कंपनी में काम कर रहे हैं कि इसी सिमिलर तरह का बिजनेस जो है वो हम कहीं पे दूसरी ओर चालू नहीं करेंगे। तो अगर ऐसा एम्प्लॉयमेंट के अगर इस तरह का एग्रीमेंट हुआ है तो ये सही है, ये रिस्ट्रेंट क्या होगा, वैलिड माना जाएगा। देखिए case of Charlesworth versus McDonald, B was, uh, a doctor in Zanzibar and A made an agreement to work as his assistant for a period of 3 years. ठीक है, बी क्या है, डॉक्टर है ज़ंजीबार में, और ए क्या है, ए ने एग्रीमेंट किया है बी के साथ, वो असिस्टेंट करके काम करेगा for a period of 3 years. It was agreed between the two that A will not engage in any professional activities of his own in Zanzibar during this period. तो एग्रीमेंट किया है ए ने कि जब तक मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ, जिस भी पीरियड तक मैं काम कर रहा हूँ, किसी दूसरे प्रोफेशनल एक्टिविटी में एंगेज नहीं होगा। After 1 year A left the job and started his own practice. A was stopped from practising by the court over. देखिए एक साल के बाद उसने अपनी ये जो जॉब है ये असिस्टेंट वाली ये छोड़ दी और वो खुद की प्रैक्टिस उसने शुरू कर दी। तो यहाँ कोर्ट उसे स्टॉप कर रहा है कि नहीं तुम प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो। तो यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करने के लिए ये है कि भाई जब तक वो काम कर रहा है तब तक आप उससे वो नहीं कर सकता है किसी और तरह का या खुद का प्रोफेशनल एक्टिविटी शुरू। ठीक है, अब तो उसने जॉब छोड़ दी है ना, तो जॉब छोड़ देने के बाद अपनी प्रैक्टिस करने से आप क्यों रोक रहे हो? तो यहाँ पे ये गलत है। यहाँ पे वही लिखा गया है कि it is important to note that if a person is dismissed from a job, ठीक है, या फिर छोड़ा है उसने, then the law does not stop him from doing another job. Law उसे नहीं रोक सकता है और जॉब करने के लिए। ओके, <clears throat> अब देखिए तीसरा, agreement in restraint of legal proceeding, यानी कि लीगल प्रोसीडिंग के लिए अगर रिस्ट्रेंट आ रहा है तो ऐसा एग्रीमेंट वॉइड होगा। तो जो हमने रिस्ट्रेंट ऑफ ट्रेड के अंदर जो भी एक्सेप्शंस डिस्कस किए थे वो अब ख़त्म हो चुके हैं। अभी हम थर्ड पॉइंट पर आ गए हैं, agreements in restraint of legal proceeding, section 28। Every Indian has the right to take the advantage of law to demand and protect his rights as a citizen of the country. If an agreement seeks to obstruct the process of justice, it's a void agreement. किसी भी तरह का सूट फाइल करने के लिए या लॉ की हेल्प लेने के लिए, रेमेडी लेने के लिए कोर्ट से कोई भी किसी को भी रोक नहीं सकता है। और अगर ऐसा कोई एग्रीमेंट के थ्रू किसी को रोक रहा है, रिस्ट्रेन कर रहा है, तो वो वॉइड माना जाएगा। देखिए, there may be situations where an agreement in restraint of legal proceedings may not be void, यानी कि कुछ ऐसे एग्रीमेंट्स हैं, ठीक है, जिसमें अगर आप लीगल प्रोसीडिंग्स को रिस्ट्रेन कर रहे हो किसी को तो वो वॉइड माना नहीं जाएगा, यानी कि हम एक्सेप्शंस के थ्रू इसे ले सकते हैं। This are an agreement to refer future disputes to arbitration is a valid agreement, यानी कि अगर ऐसा कोई एग्रीमेंट है जिसमें आप फ्यूचर डिस्प्यूट्स की बात कर रहे हो, आर्बिट्रेशन की बात कर रहे हो, तो ये वैलिड एग्रीमेंट है। An agreement to refer a present dispute to arbitration is a valid agreement. तो इन दो केसेस में ये वैलिड माना जाएगा, अन्यथा लीगल प्रोसीडिंग्स के लिए आप किसी को भी रोक नहीं सकते हो। अगर ऐसा एग्रीमेंट के थ्रू आप रोक रहे हो तो वो गलत है, वो वॉइड है। चौथा देखिए, agreements involving uncertainty, section 29। Agreements the meaning of which is not certain और capable of being made certain are void, यानी कि एक पर्टिकुलर तरह की सर्टनिटी नहीं है एग्रीमेंट में आपके, ठीक है। आप बोल रहे हो कि मैं, देखिए इस एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे। If A makes an agreement to sell 100 tons of oil to B and does not clarify as to what kind of oil A has agreed to sell, the agreement is void. यानी कि यहाँ पे ए एग्री तो कर रहा है, एग्रीमेंट कर रहा है वो बी को कि वो 100 टन्स ऑफ ऑयल सेल करेगा, लेकिन भाई ये तो बता कि कौन सा ऑयल सेल करेगा, ठीक है। ऑयल एक तरह का नहीं होता है, बहुत तरह के ऑयल्स होते हैं, तो तू ये बता कि किस तरह का ऑयल सेल करने की बात कर रहा है तू, ठीक है। एक तरह की सर्टनिटी होनी चाहिए, और अगर इस तरह का एग्रीमेंट है तो वो वॉइड माना जाएगा। देखिए कार्टर वर्सेस आगरा बैंक, इसमें क्या हुआ है, in this case Carter promise to pay a certain amount of money on a fixed date in a month in discharge of the bank loan. तो यहाँ पे कार्टर ने क्या किया है, एक certain amount of money pay करने का प्रॉमिस किया on a fixed date. The agreement did not mention the amount of the loan और the date on which such repayment would be made, यानी कि कौन से डेट पर वो पे करने वाला है या फिर कितनी पर्टिकुलर अमाउंट वो पे करने वाला है, ये तो मेंशन ही नहीं किया है एग्रीमेंट में। तो यहाँ इस तरह का एग्रीमेंट अगर होगा तो वो वॉइड माना जाएगा। ओके, अब देखिए agreements by way of wager, section 30. A wager is an agreement between two parties by which one promises a specified amount of money to the another on the happening of some uncertain event. ध्यान दीजिए, uncertain event in consideration of the other party's promise to pay the same or a specified amount if the event does not happen. यानी कि एक तरह का हम कह सकते हैं सौदेबाजी या एक तरह की जो शर्त लगाते हैं ना, जिसे हम बचपन में लगा देते हैं, आज डेफिनेटली सौ टका बारिश होगी और अगर नहीं होगी ना तो भाई मैं तुझे पैसे दूंगा, ऐसे हम जो शर्त लगाते थे ना बचपन में दोस्तों के साथ, तो यहाँ पे बहुत सीरियसली ले लिया गया है मैटर। देखिए all wagering agreements and their collateral transactions are illegal in the state of Maharashtra, यानी कि स्टेट ऑफ महाराष्ट्र में ऐसे एग्रीमेंट्स को इलीगल माना गया है। अगर ऐसा कोई आप फालतू या चिचोरा एग्रीमेंट करके अगर आप कोर्ट के पास जा रहे हो, कोर्ट के पास टाइम नहीं है ऐसी चीज़ों छोटी छोटी बातों पे टाइम वेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो ऐसे जो एग्रीमेंट्स हैं स्टेट ऑफ महाराष्ट्र में इलीगल माने जाते हैं, ठीक है। कई बार ऐसे छोटे छोटे एग्रीमेंट्स बड़ा रूप भी ले लेते हैं, ठीक है। तो ऐसी सौदेबाजी हम कह सकते हैं, या कोई किसी अनसर्टन इवेंट के हैपनिंग और नॉन हैपनिंग के ऊपर अगर पैसे लगा रहे हो तो ये यहाँ पे नहीं माना जाएगा, ये इलीगल है। While they are void but not illegal in the other state. Other states में इसे वॉइड माना गया है लेकिन इलीगल नहीं माना गया है, ठीक है। एग्जाम्पल है A makes an agreement with B that if it rains today, देखिए जो मैंने एग्जाम्पल बताया आपको वही है। A makes an agreement with B that if it rains today, A क्या करेगा, पाँच सौ रुपये देगा किसे, बी को। If it does not then B will pay the same amount to B, और अगर बारिश नहीं होगी तो उतने ही अमाउंट पाँच सौ रुपये कौन देगा, बी देगा, किसे, ए को देगा। तो ये क्या है, एक तरह का वेजरिंग एग्रीमेंट है, because whether और not it will rain is uncertain, बारिश होगी नहीं होगी किसे पता है ना, ठीक है, कभी भी बदल सकता है वेदर। तो ये यहाँ पे अनसर्टनिटी है और ऐसी चीज़ों को वॉइड माना जाता है, ओके, ऐसे एग्रीमेंट्स को। अब देखिए आगे, Agreements to do impossible acts. Section 56. An agreement to do an impossible act is void ab initio. ऐसा कोई एक्ट या ऐसा कोई आप परफॉर्म करने के लिए बोल रहे हो एक्ट किसी को जो इम्पॉसिबल है करने के लिए, तो ऐसे एग्रीमेंट्स क्या होंगे, शुरू से ही वॉइड एब इनिशियो होंगे। Impossibility of performance could be physical और legal. If a business commitment is difficult to comply with, it does not make it impossible. तो यहाँ पे इम्पॉसिबल एक्ट्स को अगर आप एग्रीमेंट के थ्रू ये कर रहे हो, एनफोर्स करने की कोशिश कर रहे हो, तो इट्स इट्स डेफिनेटली रॉन्ग। देखिए causes of impossibility of performance यानी कि change in law matter, destruction of subject, personal incapacity of the promiser, यानी कि अगर एग्रीमेंट में अगर लॉ मैटर में चेंज हुआ है, ये जो मेन सब्जेक्ट मैटर है उसका ही डिस्ट्रक्शन हुआ है, यानी कि एग्रीमेंट किसी घर को लेकर है या फिर किसी ऐसी चीज़ को लेकर है, अगर उसका ही डिस्ट्रक्शन हो जाता है तो उस परफॉर्मेंस का या उस एग्रीमेंट का कुछ अस्तित्व या एग्जिस्टेंस ही नहीं रहेगा, राइट। या फिर जो प्रॉमिसर है उसकी ही पर्सनल इनकैपेसिटी हो जाती है, ठीक है, तो या फिर डेथ हो जाती है हम कह सकते हैं। तो वही है, यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं इस प्रोविजन को। देखिए, A makes a promise to sell his horse to B for rupees thousand. A ने क्या किया है, प्रॉमिस किया है कि वो अपना हॉर्स जो है वो बेचेगा बी को हज़ार रुपए में, and B accepts it, okay, but both are not aware, दोनों को इस बात का पता नहीं था कि भाई हॉर्स खुद मर गया है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जो सब्जेक्ट मैटर है जिसका एग्रीमेंट आपने किया है हॉर्स का, वो ही नहीं है एग्जिस्टेंस में, इट इज़ ऑलरेडी डेड। तो ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट जो होगा वो क्या होगा, वॉइड माना जाएगा।
आई होप आपको समझ में आया होगा। थोड़ा सा क्रिटिकल है, कॉम्प्लेक्स है समझने के लिए, सिंप्लीफाइड वे में, जैसे कि मेरा चैनल का नाम है सिंप्लीफाई लॉ, उसी तरह से समझाने की कोशिश की है। आई होप आपको समझ आया होगा। किसी भी तरह का डाउट है आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। प्लीज़ बनी रही है, प्लीज़ कीप सपोर्टिंग। किसी और भी वीडियोस या फिर टॉपिक्स पर वीडियोस चाहिए तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, समझ आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और जुड़े रहिए सिंप्लीफाई लॉ के साथ। शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी इस चैनल का जो है बेनिफिट हो सके, ठीक है। Thank you so much.